हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग अध्याय तेरह कर रहे थे जिसका नाम है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। और इसके पहले हमने ये जो पांच चीज़ें हैं, घन, घनाभ, लंबवृत्तीय बेलन, लंबवृत्तीय शंकु और गोला, ये पांचों की पांचों चीज़ें हमने अलग से एक सेपरेट वीडियो लेक्चर में देखी हैं जो इसके पहले वाला है जिसे हमने भूमिका नाम दिया है। तो आप देख सकते हैं, उसको देख लेना प्लेलिस्ट चेक करके। अब हम इनको क्या करेंगे, एक एक करके अच्छे से समझेंगे और इस पर जो सवाल बनेंगे वो कैसे बन सकते हैं, घन से संबंधित सवालों को हम कैसे हल करेंगे, घनाभ से संबंधित सवालों को कैसे हल करेंगे, तो आज हम यही देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम चुनते हैं घन, और आइए घन से संबंधित घन का आयतन कैसे ज्ञात किया जाता है, घन का संपूर्ण पृष्ठ कैसे ज्ञात किया जाता है या घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल कैसे ज्ञात किया जाता है। तो आइए शुरुआत कर लेते हैं, घन को समझते हैं सबसे पहले। तो घन को इंग्लिश में क्यूब बोलते हैं और ये वर्ग से मिलकर बना होता है। मैंने आपको एक एग्जाम्पल से समझाया था, जैसे कि ये ये एक क्या है, तो आंसर है ये एक घन है। ठीक है, अब घन की विशेषता क्या होती है कि इसकी जितनी ये यहाँ पे यहाँ से लेके यहाँ तक जितनी दूरी होगी उतनी ही दूरी ये होगी। और मतलब ये अगर चौड़ाई मान लो, ये लंबाई मान लो और ये गहराई मान लो नीचे, तो ये तीनों बराबर होती हैं। घन के बारे में हमने ये पढ़ा हुआ है। तो घन में असल में बोला जाए तो लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई नहीं होती है, वो सब बराबर होती है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि ये देखो, ये वाला डिस्टेंस जो है, अगर आप नीचे यहाँ से नापना स्टार्ट करो तो यहाँ मैं आपको क्लियर दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये जो है यहाँ से लेके यहाँ तक, अगर ये लंबाई है ये और ये चौड़ाई है, अगर यहाँ से लेके यहाँ तक, तो ये जो है ऊपर की ओर ये ऊंचाई होगी। और घन के केस में ये तीनों कैसी होती हैं, तीनों बराबर होती हैं, आपको याद रखना है। तो घन की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों कैसी होंगी, बिल्कुल बराबर होंगी। तो घन की प्रत्येक भुजा बिल्कुल बराबर होती है, ये वाली भुजा, ये वाली भुजा, तीनों कैसी होंगी, बराबर। तो इसका आयतन हम कैसे ज्ञात करेंगे और इससे संबंधित क्वेश्चन कैसे बनेंगे वो हम लोग देखने वाले हैं। अब दूसरी चीज़ ये है कि घन के अंदर छह फलकें होती हैं। फलक क्या कहलाती है, फलक कहलाता है फेस। जैसे ये देखिए, अभी आपको कौन सा फेस दिख रहा है, रेड वाला। फिर मैं इसको ऐसे घुमा दूंगा तो आपको कौन सा फेस दिख रहा है, वाइट वाला फेस दिख रहा है। आप देख रहे हैं, ये देखिए, ये नारंगी, फिर इस तरीके से ये नीला, फिर ये पीला, तो आपको ये फेस दिख रहे हैं, ये हरा फेस है। तो इस तरीके से अगर हम बात करें तो घन के अंदर छह फलक होती हैं। ये क्या कहलाती हैं, फलक। फेस या फलक एक ही चीज है। तो घन के अंदर कितनी फलक होती हैं बताइए, घन के अंदर छह फलक होती हैं। कितनी फलक होती हैं बताइए, छह फलक होती हैं। ये देखिए, ये एक दो मैंने गिन के बताई हैं इसके पहले वाले वीडियो में, तो वो तो आपने देख लिया होगा।
अब घन के अंदर बारह किनारे होते हैं। किनारे, ये किनारे, ये कॉर्नर कितने होते हैं, ये देखिए, ये ये किनारे कितने होते हैं, ये वाले बारह किनारे होते हैं। तो घन के अंदर छह फलक होती हैं, बारह किनारे होते हैं और आठ शीर्ष होते हैं। आठ शीर्ष मतलब ये ये वाले जो कोने हैं ना, ये आठ होते हैं। एक, दो, फिर ये वाला तीन और ये वाला चार और चार इस तरफ, पाँच, छः, सात, आठ। तो आठ शीर्ष होते हैं। तो घन के अंदर क्या-क्या होता है बताइए? छह फलक होती हैं और क्या होता है, बारह किनारे होते हैं और क्या होगा, तो आंसर है आठ शीर्ष होते हैं। तो ये घन के बारे में आपको याद रखना है, ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है। अब बात करेंगे कि घन का जो आयतन होता है वो क्या होता है। तो आंसर है घन का जो आयतन है वो लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई होगी, लेकिन लंबाई चौड़ाई ऊंचाई तीनों बराबर होते हैं, इसलिए लंबाई को भी ए मानेंगे, चौड़ाई को भी ए मानेंगे और ऊंचाई को भी ए मानेंगे। तो अगर इसको इस तरीके से समझें कि ये इसकी लंबाई है, ये चौड़ाई है और ये ऊंचाई है। अगर ये लंबाई है, ये चौड़ाई है और ये ऊंचाई है, तो तीनों को लंबाई चौड़ाई ऊंचाई तीनों बराबर होती हैं ना, तो सभी भुजाओं को ए मानेंगे, तो ए ए और ए, ए घन हो जाएगा। तो घन का जो आयतन है वो होता है लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई, लेकिन तीनों होते हैं बराबर, इसलिए तीनों को हम ए माने तो ए घन हो जाएगा। तो घन का आयतन होता है ए घन। तो ये आपको याद रखना है कि ए घन होगा। अब घन का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल है, पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या कहलाएगा, ये पृष्ठ है एक, ये इसी तरीके से ये पृष्ठ है, तो सभी पृष्ठों को मिला देंगे। टोटल कितने पृष्ठ होते हैं घन पर, ये वाले कितने पृष्ठ होते हैं, ये कितनी फलक होती हैं, छह होती हैं ना। तो घन के अंदर कितने पृष्ठ होंगे, तो आंसर है ऐसे समतल वाले छह पृष्ठ होंगे। ये देखिए इस तरीके से कितने पृष्ठ होंगे, छह। और तो हम क्या करेंगे, एक पृष्ठ का क्षेत्रफल पहले निकाल लेंगे और फिर एक पृष्ठ के क्षेत्रफल में छह का गुणा कर देंगे, क्योंकि ये ऐसा छह बार होगा। तो एक पृष्ठ कैसा दिखता है हमें, तो आंसर है अगर हम बात करें एक पृष्ठ की तो वो हमें वर्ग के आकार का दिखता है। वर्ग की चारों भुजाएं कैसी होती हैं, बराबर होती हैं, और एंगल कितने का बनता है, दो भुजाओं के बीच नब्बे अंश का। तो ये वर्ग है, और वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, तो आंसर है वर्ग का क्षेत्रफल होता है, यहाँ पे देखें यदि हम, तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, वर्ग का, ये जो मान लीजिए ये एक वर्ग है, इसकी चारों भुजाएं कैसी हैं, समान है, जैसे कि हमारे इस घन में है, ये चारों भुजाएं सामने से देखने पर एक पृष्ठ का क्षेत्रफल हम निकाल रहे हैं, एक फलक का क्षेत्रफल हम लोग निकाल रहे हैं।
तो वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा का वर्ग, यानी भुजा यदि हम ए मान के चल रहे हैं तो भुजा का वर्ग मतलब ए वर्ग। तो एक फलक का यदि क्षेत्रफल, एक फलक का यदि क्षेत्रफल ए वर्ग है तो छह फलक का कितना होगा, छह ए वर्ग। तो ये छह फलक मिलकर घन का क्या बना देंगे, संपूर्ण पृष्ठ या पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा छह ए वर्ग। तो ए वर्ग हुआ एक फलक का, ए वर्ग हुआ एक फलक का, टोटल कितनी फलक होती हैं, छह, इसलिए छह फलक का छह ए वर्ग। तो ये घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा। पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब अगर इस घन को एक कागज से अगर इसको ढकना होगा पूरे घन को तो कितना कागज लगेगा, छह ए वर्ग के बराबर, ठीक है। तो ये कहलाता है पृष्ठीय क्षेत्रफल। कोई भी घन हो, बड़ा घन हो, छोटा घन हो, ये थोड़ा सा बड़ा घन है जैसे कि आप देख पा रहे हैं, तो ये भी एक घन है। और घन की विशेषता क्या होती है कि इसकी जो ये वर्ग से मिलकर बना होता है, मतलब इसका हर एक फलक एक वर्ग होगा। जैसे कि आप देख रहे हैं ये पीला हिस्सा पूरा एक वर्ग है, क्योंकि इसकी लंबाई और चौड़ाई बिल्कुल बराबर है, तो ये वर्ग की शेप में है। अगर इसको कहीं से भी कोई भी इसकी फलक हम देखें तो वो सब क्या है, एक वर्ग ही है। कोई भी फलक, वाइट वाली देख लें, ब्लू वाली देख लें, ये देख लें, ठीक है, कोई भी देख लें, ये हरे रंग की देख लें, तो ये सब कैसे हैं, वर्ग है। तो इसलिए घन जो है, घन के बारे में आप बहुत कुछ समझ गए होंगे। तो घन का आयतन होता है ए घन और घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है छः ए वर्ग। घन का आयतन ए घन और घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल छः ए वर्ग। घन का आयतन ए घन और घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल छः ए वर्ग। याद रखना है ये दोनों फॉर्मूले और ये तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपसे पूछे जा सकते हैं। घन की छः फलक, घन के बारह किनारे, घन के आठ शीर्ष। चलिए अब हम इस पर एक क्वेश्चन ले लेते हैं। तो हम घन से संबंधित घन का आयतन कैसे ज्ञात कर सकते हैं, तो एक क्वेश्चन हमारे सामने है। तो आप देख सकते हैं कि किसी घन की एक भुजा तीन सेंटीमीटर है तो घन का आयतन एवं पृष्ठीय क्षेत्रफल दोनों ज्ञात करने के लिए बोला गया है। तो कोई भी घन है, यदि हमें कोई घन दिया गया है, मान लेते हैं कि ये घन है, घन को इस तरीके से बनाया जाता है और बनाने की टेक्निक क्या है वो आपको मालूम होगी, कैसे बनाया जाता है मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। इसके लिए मैं यहाँ पे बता देता हूँ। सबसे पहले आपको एक वर्ग बनाना है। ये देखिए एग्जाम में कैसे बनाना होता है, यदि कभी ज़रूरत पड़ जाए तो। पहले एक वर्ग बना देना, फिर सेंटर पॉइंट लेके फिर एक और वर्ग बना देना। ये देखो एक वर्ग और बना देना, फिर इनको पहले पहले शीर्षों को मिला देते हैं सबको, तो ये बन गया एक घन। तो बहुत ही सरल होता है बनाना। चलिए अब देखिए इस घन की हमें एक भुजा दी गई है, तो हमें बस एक ही भुजा की ज़रूरत होगी इसमें, क्योंकि सभी भुजाएं उतने ही सेंटीमीटर की होंगी जितनी एक भुजा है। तो इसमें एक भुजा कितनी दी गई है, तीन सेंटीमीटर की, तो हम यहाँ से ले लेते हैं, ठीक है। तो इसकी जो लंबाई है वो भी कितनी होगी, तीन सेंटीमीटर।
इसकी जो चौड़ाई है वो भी कितनी होगी, तीन सेंटीमीटर। और इसकी जो ऊंचाई है यहाँ से लेके ऊपर तक ये भी कितनी होगी, तीन सेंटीमीटर। तो लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों जो है वो तीन तीन सेंटीमीटर की होंगी, क्योंकि घन की प्रत्येक भुजा बराबर होती है। तो इस क्वेश्चन में हमें क्या ज्ञात करना है, घन का आयतन और घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, दी गई भुजा है जो उसे ए मान लेंगे। तो माना घन की भुजा ए बराबर तीन सेंटीमीटर है, तो ये घन की भुजा हमने मानी। अब हमें घन का आयतन ज्ञात करना है, तो हम सिंपली हेडिंग डालेंगे घन का आयतन। और घन का आयतन का सूत्र क्या होता है बताइए, ए घन। क्या होता है, ए घन। तो बस ए का मान कितना दिया गया है, तीन, तो तीन का क्या कर देना, घन कर देना इस तरीके से। तो तीन का घन मतलब तीन का क्यूब है ये, तो तीन को तीन बार लिखना पड़ेगा गुणा में, तीन गुणित तीन गुणित तीन, है ना। तो तीन तिरका नौ और नौ तिया सत्ताईस, तो सत्ताईस आंसर होगा। लेकिन हमें इसकी यूनिट भी लिखना पड़ेगी कि इस सत्ताईस के आगे क्या आएगा, सेंटीमीटर वर्ग आएगा कि सेंटीमीटर घन आएगा। तो याद रखिए जब भी आप आयतन ज्ञात करें तो आयतन ज्ञात करते समय आपको घन लगाना पड़ेगा, तो सेंटीमीटर घन आएगा। और अगर आप क्षेत्रफल ज्ञात करें, किसी भी चीज़ का अगर आप क्षेत्रफल ज्ञात करें तो आपको वर्ग लगाना पड़ता है। तो आप ये चीज़ ज़रूर कहीं लिख लीजिए कि जब आप आयतन ज्ञात करेंगे तो यूनिट कोई भी इकाई हो, सेंटीमीटर हो, मीटर हो, कोई भी इकाई हो सकती है, तो इकाई का होगा घन। जैसे यहाँ पे सेंटीमीटर दिया है, हो सकता है यहाँ पे मीटर दिया होता तो आप लिखते मीटर घन। तो मैंने इकाई लिख दिया। इकाई का मतलब क्या है, सेंटीमीटर, मीटर, लीटर, कुछ भी। अब इसके बाद अगर हम बात करें क्षेत्रफल की, अगर हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना हो या हम क्षेत्रफल की यूनिट कैसे लिखेंगे, तो आंसर है जो भी इकाई हमें दी गई है इकाई का हम लिखेंगे वर्ग। ये इस तरीके से आपको याद रखना है। तो ये वाला ब्रैकेट का कहीं लिख सकते हैं कि आयतन है तो जो भी इकाई दी गई हो उसका घन लिखेंगे और क्षेत्रफल है तो जो भी इकाई दी गई हो उसका वर्ग लिखेंगे। चलिए आयतन तो हमने ज्ञात कर लिया, अब हम क्या ज्ञात करेंगे, पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो हम हेडिंग डालेंगे घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो घन का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, छः ए वर्ग, क्योंकि छः फलकें होती हैं, एक फलक का क्षेत्रफल ए स्क्वायर होता है तो छः ए स्क्वायर हो गया। तो अब देखिए छः ज्यों का त्यों ए स्क्वायर, ए का मान कितना है, यानी कि घन की भुजा कितनी है, तीन सेंटीमीटर। तो बस आप ए की जगह पर लिख दीजिए तीन और वर्ग लगा है तो आपको क्या कर देना है, वर्ग लगा देना है। ठीक है, अब बराबर के नीचे बराबर छः, कोष्टक टूटेगा तो गुणा आएगा, तीन पर दो की घात है मतलब तीन को दो बार लिख देना, तीन गुणित तीन। ठीक है, तो छः तिया अठारह, अठारह तिया चौवन। ठीक है, तो चौवन और पृष्ठीय क्षेत्रफल चौवन है और क्षेत्रफल हमेशा किस में लिखा जाता है, इकाई के वर्ग में। इकाई क्या है, सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर का क्या हो जाएगा, वर्ग हो जाएगा।
आप यहाँ से भी गुणा कर सकते हैं, तीन का नौ, नौ छः चौवन, आंसर एक सा आएगा, बिल्कुल टेंशन लेने की बात नहीं है। तो देखिए घन का आयतन कितना है 27 और घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है चौवन। अब इसका मतलब समझ लेते हैं कि आयतन क्या कहलाता है। आयतन का मतलब होता है कि इसके अंदर जो भी प्लास्टिक है इसके अंदर है ना, वो कितना कितना हो सकता है, कितने आयतन में हो सकता है। जैसे मान लीजिए कि ये एक लोहे की टंकी होती इस आकार की, थोड़ा सा समझना, ये अगर लोहे की टंकी होती, यहाँ लोहे के फलक होते और ये ढक्कन होता ऊपर का, इसे खोल देते तो इसमें कितना तेल बनता, कितना तेल बनता, कितना पानी बनता, तो वो आयतन प्रदर्शित करता है जो इसके अंदर का हिस्सा होगा। लेकिन पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा कि ये जो फलक है ना, हर फलक में यदि आपको कलर करना होता तो आप कितना क्षेत्रफल कवर करते। तो ये जो है ऊपर, ऊपर से संबंधित क्षेत्रफल किससे संबंधित है, क्षेत्रफल संबंधित है केवल इसके ऊपरी हिस्से से। ये जो ऊपरी हिस्सा है ना, इस पर कितना कलर आप पोत सकते हो, इस पर कितना कागज चिपका सकते हो, ये पृष्ठीय क्षेत्रफल कहलाता है। लेकिन अगर हम बात करें आयतन की, तो इसके अंदर अगर ये लोहे का होता, ऊपर ढक्कन होता, इसको खोल देते तो इसके अंदर कितना पानी बन सकता, कितना तेल, वो जो है कितना मिट्टी बन सकती, कोई भी कितनी रेत बन सकती, वो आयतन को प्रदर्शित करेगी। क्योंकि आयतन हमेशा अंदर से संबंधित होता है। आयतन किससे संबंधित होता है? अंदर से, जबकि क्षेत्रफल ऊपरी भाग से संबंधित होता है। तो ये घन के बारे में छोटी सी जानकारी थी। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो घन है, घन से महत्वपूर्ण, घन से संबंधित जो चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पे याद रखनी है। घन की छह फलक, बारह किनारे, आठ शीर्ष, घन का आयतन ए घन और घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल छः ए वर्ग। एक क्वेश्चन मैं आपको दे देता हूँ ताकि आप उसको कर लीजिए और कमेंट में उसका मुझे आंसर जरूर बताइए। तो मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चन देता हूँ। तो ये आपके लिए एक प्रश्न है जो मैंने दिया है, तो इसको ज़रूर आप अच्छे से कर लेना, ठीक है। तो इसको अच्छे से करना और इसका आंसर कमेंट में लिख देना। तो मिलते हैं इसके बाद हम लोग किसकी बात करेंगे, घनाभ की। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, अब हम लोग घनाभ से संबंधित सभी चीज़ें और इसके एक दो क्वेश्चन ले लेंगे, एक दो होमवर्क में दे देंगे आपको। इसके बाद हम बात करेंगे लंबवृत्तीय बेलन की, फिर लंबवृत्तीय शंकु, फिर इसके बाद में गोला। तो ये टॉपिक हम अच्छे से समझ लेंगे, फिर प्रश्नावली को शुरू करेंगे, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए भी और समझने के लिए भी, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग घनाभ की। Thank you.